Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स बात करेंगे हम लोग आज के वीडियो में crypto market News के बारे में। तो फ्रेंड्स मार्केट में जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ लगेगी सबको बारी बारी से कवर करते चलेंगे। तो सबसे पहले फ्रेंड्स बात करते हैं मार्केट के सेंटीमेंट के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की जो मीटर है आपको यहाँ पर 22 पर देखने को मिल रही है। कल के दिन की बात करें तो फ्रेंड्स इसी के आसपास में कल के दिन भी ये देखने को मिली थी और पिछले दो तीन दिन चार दिन की बात करें तो फ्रेंड्स आपको लगभग इसी रेंज में जो है मार्केट आपको देखने को मिल रहा है। मतलब कि जो मार्केट में फियर है पिछले तीन चार दिनों से लगभग एक समान ही बना हुआ है। जब तक कुछ Bitcoin बड़ा मूव नहीं लेता है, चाहे वो अप साइड या डाउन साइड, ये मीटर जो है इसी रेंज में देखने को आपको मिलेगी। तो चलो फ्रेंड्स अब मार्केट में ओवरऑल मार्केट कैप क्या है अभी के टाइम पर, ग्रोथ है या गिरावट है, है तो कितनी परसेंटेज की है, ये देख के उसके बाद से जो भी न्यूज़ है उसे कवर करते चलेंगे। तो फ्रेंड्स बात करें यहाँ पे हम लोग ओवरऑल मार्केट कैप की, तो फ्रेंड्स 1.83 ट्रिलियन आप यहाँ पर देख सकते हो। और वही बात करें अभी के टाइम में मार्केट में ग्रोथ जो है वो 6% जो है देखने को मिल रही है। थोड़ा सा फ्रेंड्स स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो फिलहाल Bitcoin पिछले 24 घंटे में साढ़े सात परसेंट की बढ़ोतरी पर है और वहीं इथेरियम लगभग साढ़े छः परसेंट। और इसी तरह से यहाँ पे टीथर की बात करें तो फ्रेंड्स ये भी zero point zero two percent बढ़ा हुआ है, इसकी भी बाइंग दबा के हो रही है। और नीचे भी फ्रेंड्स यहाँ पे बी एन बी भी साढ़े चार परसेंट से ऊपर चल रहा है। मतलब कि लगभग सारा का सारा कॉइन आपको आज ग्रीन में प्लस ग्रीन के साथ साथ अच्छा खासा परसेंटेज के ग्रोथ के साथ पंप होते हुए देखने को मिल रहा है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बात करते हैं न्यूज़ के ऊपर। तो फ्रेंड्स बात करें हम लोग सबसे पहले न्यूज़ की, तो फ्रेंड्स यही वो शख्स हैं जिन्होंने संदेह भरी सवाल जो है Bitcoin या crypto को लेकर कही है। तो इस वाले न्यूज़ को थोड़ा कवर करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात करें तो ये गोल्डमैन सैक्स के बारे में आपको पता है। तो फ्रेंड्स जो कि लार्जेस्ट बैंक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनके ये ब्लैंकफिन जिनका नाम है, ये पूछते हैं कि अमेरिकी डॉलर फ्रीज ऑर्डर के बावजूद crypto में एक पल क्यों नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हिंदी जो ट्रांसलेट होती है कुछ इस तरह से होती है। यहाँ पे मूवमेंट इंग्लिश में यूज़ किया गया था तो मूवमेंट का पल ही होता है, इसलिए यहाँ पे ऐसा लिखा गया है। तो यहाँ से आपको कुछ क्लियर नहीं हो रही होगी तो मैं इसे क्लियर करता हूँ। तो फ्रेंड्स इनका ये कहना है कि जिस तरह से इन्फ्लेशन का रेट वगैरह हाइक हुआ है, इधर उधर हो रहा है, साथ ही साथ बहुत सारे गवर्नमेंट का ये कहना है कि वो जो है जो मिसलीड या जो अलग तरह से या कुछ भी गलत तरह का मिसबिहेवियर देखने को मिल रहा है अकाउंट से रिलेटेड, उन तरह के अकाउंट को ये लोग ट्रैक करते हैं और क्या करते हैं तो फ्रीज करते हैं। तो इस तरह से बात वगैरह बहुत सारी जो है मार्केट में निकल कर आ रही है, लेकिन उसके बावजूद इनको crypto में कुछ या Bitcoin में कुछ भी इनको देखने को नहीं मिल रहा है। मतलब इनका कहना है कि ये Bitcoin को जस के तस पड़ा पा रहे हैं, इनका कुछ भी कह मतलब असर पड़ते नहीं देख पा रहे हैं। तो फ्रेंड्स इन्होंने ये प्रश्न किया और इस प्रश्न के रिस्पॉन्स में बहुत सारे लोगों ने बहुत तरह के रिप्लाई जो है इनको किया है, जिसको कि मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा। तो चलो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो गोल्डमैन सैक्स के एक वरिष्ठ अध्यक्ष ने पूछा कि अमेरिकी डॉलर में वृद्धि के बावजूद crypto में एक पल क्यों नहीं। तो यहाँ पे कहना है कि अमेरिकी डॉलर में वृद्धि हुई है, उसके बावजूद एक crypto में एक पल क्यों नहीं, और सरकारें दर्शाती कि वे कुछ परिस्थितियों में खातों को फ्रीज कर सकते हैं और करेंगे, अब तक इसे कीमत में नहीं देख रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि एक तो यूएस डॉलर में वृद्धि हुआ, हुआ है, उसके अलावा सरकार ऐसा बोलते हैं कि वो अकाउंट को फ्रीज कर सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर करेंगे भी, फिर भी इनको जो कीमत में कुछ भी असर देखने को नहीं मिल रहा है। वो किस कीमत की बात कर रहे हैं, तो Bitcoin की कीमत के बारे में बात कर रहे हैं। तो चलो फ्रेंड्स, और ये कब की मतलब ये रिपोर्ट है या ट्वीट है, तो इसको भी हम लोग बात करते हैं। तो ये था रविवार को, इन्होंने यहाँ पे दिखा रहा है कि रविवार को cryptocurrency के बारे में ट्वीट किया, रविवार को इन्होंने ट्वीट किया था और इनके बारे में थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल्स दिया है कि ये अध्यक्ष वगैरह कब थे, कैसे थे, तो यहाँ पे इन्हें इसे छोड़ते हैं, हम लोग अब आते हैं। और यही वाली ट्वीट है फ्रेंड्स, देख सकते हो इंग्लिश में जो कि इन्होंने किया है यहाँ पे छः मार्च के दिन। अब बात करते हैं कि इनके रिप्लाई में यहाँ पे कुछ कुछ जो बातें लोगों ने कही है उसे हम लोग सीधे देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये वाली जो रिस्पॉन्स है ये cryptocurrency विशेषज्ञ ट्विटर डेमेस्टर ने लिखा। तो फ्रेंड्स इन्होंने बोला कि Bitcoin बहत्तर महीनों में दस हज़ार बढ़ा है, जिसमें वार्षिक रिटर्न 116 परसेंट है, कृपया इसे एक मिनट दें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पूरा डाटा इन्होंने एक्सप्लेन कर दिया सिर्फ और सिर्फ एक सेंटेंस में, और यहाँ पे बोला कि कृपया एक मिनट दें, मतलब इसे देखें। तो फ्रेंड्स एक था ये रिस्पॉन्स, उनका मानना है कि जैसे प्राइस में कुछ चेंज ही नहीं आ रहा है, तो वही उसी पे इन्होंने रिस्पॉन्स किया कि भाई जब से Bitcoin है तब से इतना सारा प्राइस में क्या क्या मतलब हो चुका है, और उनका मानना है कि एक पल ही नहीं है। तो चलो फ्रेंड्स अब बात करते हैं यहाँ पे ये रिस्पॉन्स किसने किया है, तो ये digital asset manager Eric Weiss ने जवाब दिया है। और यहाँ पे ये है कि यह सिर्फ शिक्षा की बात है, बहुत कम लोगों Bitcoin के मूल्य प्रस्ताव को समझते हैं, आप स्पष्ट रूप से करते हैं, बस हमारे साथ लॉयड हम इसे बनाना बनाने जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है नीचे वाला, बट ऊपर वाला तो इजीली समझ में आ गया होगा कि इनका साफ साफ कहना है कि आपको नॉलेज नहीं है किसको लेकर, तो Bitcoin को लेकर, और बहुत कम लोग ही Bitcoin के वैल्यू को समझ पाते हैं। तो फ्रेंड्स इस तरह से जो रिस्पॉन्स वगैरह देखने को यहाँ पे मिली, और भी होगी यहाँ पे अगर हम लोग पूरे अच्छे से डिटेल्स में आ जाए तो इसमें और भी कुछ रिस्पॉन्स निकल के आ जाएगी, बट मेन हम लोग को न्यूज़ कवर करना है तो मोटा मोटा हम लोग को सेंस समझ लेना होता है। तो फ्रेंड्स चलो अगले न्यूज़ को देखते हैं। तो फ्रेंड्स बात करें ये वाली न्यूज़ के ऊपर, तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ है यूएस लॉ मेकर्स का है और यहाँ पे रसिया गोल्ड से रिलेटेड है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बातें कही जा रही हैं कि यूएस के लॉ मेकर्स ने एक बिल इंट्रोड्यूस करने की बात की है जो कि रसिया के गोल्ड पे प्रतिबंध लगाने की बात की जा रही है। इस बिल में ऐसा किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स अब थोड़ा सा नीचे आते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे है कि चार यूएस के जो सीनेटर्स हैं उन्होंने एक बिल को इंट्रोड्यूस किया है जो कि है रसिया के गोल्ड को ऊपर प्रतिबंध लगाने की बात की जा रही है। अब यहाँ पे है कि ये जो लेजिस्लेशन है ये क्या करेगा, तो जो रसिया के गोल्ड का परचेज होता है ना उसे पूरी तरह से ये रोकने का कार्य कर सकता है। साथ ही साथ फ्रेंड्स यहाँ पे एक तरह का बहुत ही ज़बरदस्त फाइनेंशियल इम्पैक्ट डाल सकता है। और यहाँ पे फ्रेंड्स है कि इस तरह के प्रतिबंध लगाने के बाद से जो रसिया है वो जो वर्ल्ड इकोनॉमी पे अपना जो गोल्ड पे इस तरह से एक वर्चस्व बनाया हुआ है उस पर अच्छा खासा असर, अच्छा खासा प्रतिबंध लगाया जा सकता है। और साथ ही साथ जो वो अपना ये सैन्य क्या कहते हैं उसको फ्रेंड्स, जो मिलिट्री की ट्रेनिंग होती है, जो उस पर जो खर्चा वगैरह होता है, यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि increase the difficulty of Putin's increasingly costly military campaign. तो जिस तरह से वो आए दिन अपने मिलिट्री कैंपेन पे बहुत ज़्यादा पैसा जो है लगाते जा रहा है, उस पर भी ये डिफ़िकल्टी बढ़ सकती है, क्योंकि उनको अगर गोल्ड वाले ये सैंक्शन प्रतिबंध लग जाते हैं तो उनको इधर से भी प्रतिबंध जब लगती है, जैसे और भी प्रतिबंध ऑलरेडी रसिया पे लगा हुआ है, तो यहाँ पे भी उनको कटौती करना पड़ेगा। क्योंकि फ्रेंड्स सभी देश जो है ये चाह रहे हैं कि जो रसिया है ये अब कंट्रोल करे अपनी, मतलब जो कदम रफ्तार में बढ़ाए जा रहे हैं इससे मतलब थम जाए, बस हो गया, बहुत हो गया, अब यहाँ पे रुक जाओ। बट ये रुकने का नाम फिलहाल नहीं ले रहा है। तो इसी तरह से अलग अलग जो प्रतिबंध आए दिन आ रहे हैं, उसमें से एक प्रतिबंध आपको ये भी देखने को मिल रहा है कि अब जो जो वहाँ पे इनकी जो गोल्ड वगैरह है उस पर भी कुछ बिल वगैरह पेश करके यूएस के द्वारा वहाँ पर कुछ रोकथाम करने की कोशिश की जा रही है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें अब इस वाले न्यूज़ की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि फिनसेन cryptocurrency का उपयोग करके संभावित प्रतिबंधों की चोरी पर लाल झंडे जारी करता है। तो चलो तो फ्रेंड्स थोड़े से डिटेल्स में बात करते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक तरह की वित्तीय अपराध प्रवर्तन नेटवर्क है जिसको कि आप बोल सकते हो फिनसेन ने प्रतिबंधों से बचने के लिए रूसी प्रयासों पर एक सलाह जारी की, एक तरह की एडवाइजरी जारी की, जिसमें कि कई crypto संबंधित लाल झंडे शामिल किए गए। बहुत से crypto से रिलेटेड जो है रेड फ्लैग्स यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड करे हैं अपने इस एडवाइजरी में। और इनका बोलना है कि हालांकि ब्यूरो ने स्वीकार किया कि उसने cryptocurrency का उपयोग करके अपनी प्रतिबंधों की व्यापक चोरी नहीं देखी है। तो जो भी इस तरह की इन्होंने अपडेट्स जो है यहाँ पे इन्होंने रिवील की है। तो थोड़ा सा और डिटेल्स में फ्रेंड्स आते हैं। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे ये जो चीज़ हाईलाइट करके रखी है इसे थोड़ा सा देखते हैं। तो यहाँ पे है कि हालांकि हमने cryptocurrency जैसे तरीकों का उपयोग करके हमारे प्रतिबंधों की व्यापक चोरी नहीं देखी है, संदिग्ध गतिविधि की तत्काल रिपोर्टिंग हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा और यूक्रेन और उसके लोगों को समर्थन देने के हमारे प्रयासों के योगदान सॉरी योग, में योगदान देती है। तो फ्रेंड्स ये जो न्यूज़ थी आपको मैंने हिंदी में ऑलरेडी दिखा दी है, तो लगभग ज़्यादा इसे एक्सप्लेन करने की मुझे ज़रूरत नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स चलो देखते हैं नेक्स्ट वाले न्यूज़ को। तो फ्रेंड्स ये बात करें तो यहाँ पे फिर से आपको रसिया देखने को मिल जाएगा इस वाले भी न्यूज़ में, जो कि है थाईलैंड और crypto और रसिया से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है कि जो थाईलैंड है वो क्या ऑफर करना चाहता है रसिया के टूरिस्ट को। तो फ्रेंड्स जैसा कि थाईलैंड में रसियन टूरिस्ट आए दिन जाते रहते हैं, वहाँ के जो भी पर्यटक हैं। तो फ्रेंड्स जो रसियन पर्यटक हैं उनके लिए जो थाईलैंड है वो चाहता है कि वो crypto में पेमेंट ऑप्शन क्रिएट करे उन लोगों के लिए, ताकि जो फियाट पे प्रतिबंध लगा हुआ है ना, सॉरी फिएट बोलो या फियाट बोलो, तो जो फिएट पे प्रतिबंध लगा हुआ है ना उससे बच के वो crypto के जो पेमेंट ऑप्शन है उस तरीके से वो अपने भुगतान कर सके और जो थाईलैंड में रशियन टूरिस्ट है वो अपना काम चला सके और थाईलैंड का भी पेमेंट वगैरह का जो काम है वो हो सके। क्योंकि आपको पता है कि रशियन सिटीजन के लिए अलग अलग तरह के प्रतिबंध लगा दिए गए। हाल ही में मैंने बताया था कि वीज़ा और मास्टर कार्ड के तरफ से भी जो है प्रतिबंध लगा दिया गया था, जिसमें बोला गया था कि आप अपने कंट्री के बाहर जो है वीज़ा और मास्टर कार्ड का जो यूज नहीं कर सकते, उससे भुगतान वगैरह जो भी होती है वो नहीं कर सकते हो। तो इस तरह से ये एक बैन नहीं है, अलग अलग तरह के अलग अलग जगह से बहुत सारी जो है आपको प्रतिबंध जो लगाया गया है आपको रसिया के ऊपर, तो उसी तरह से यहाँ पे थाईलैंड चाहता है कि वो crypto पेमेंट ऑप्शन अवेलेबल करे ताकि जो फिएट पे प्रतिबंध है उससे बच के रशियन टूरिस्ट जो है इनको पेमेंट वगैरह जो है कर सके। तो चलो फ्रेंड्स, अब हम लोग बढ़ते हैं अपने अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स बात करें इस वाले न्यूज़ की, तो फ्रेंड्स यहाँ पे फिर से आपको रसिया देखने को मिलेगा। जैसा कि रसिया यूक्रेन के बीच में जो युद्ध छिड़ी हुई है उसी के बीच में यहाँ पे बात की जा रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया था पिछले किसी न्यूज़ में कि जो गोल्ड की प्राइस थी वो आपको टू के डॉलर को टच की थी, जो कि एक हाई था। अब फिर से उस हाई को भी इसने ब्रेक करते हुए एक नया यहाँ पे हाई हिट किया है, जो कि आपको है टू जीरो सिक्स जीरो डॉलर में। तो फ्रेंड्स अब ये बात यहाँ पे है कि जो प्राइस ऑफ गोल्ड ये फिर से अपना ऊंचाई छूता है या फिर से उछाल मारता है, किस, कितना तो इतना डॉलर पर औंस के हिसाब से, जबकि जो एसेट्स पे रिस्क है वो अभी भी लगातार बना हुआ है, अभी भी कंटिन्यू। और क्यों, तो अब नीचे आते हैं तो सब कुछ अब यहाँ पे आपको क्लियर हो जाने वाली है। तो फ्रेंड्स जैसा कि यहाँ पे बोला जा रहा है कि मंगलवार के दिन जो गोल्ड का प्राइस है वो एक नया हाइट पर पहुंचा था और वो जो प्रीवियस इसका हाई था, जो कि प्रीवियस इसका हाई था फ्रेंड्स टू के डॉलर पर औंस, जैसा कि मैंने बोला था, तो इसको इसने ब्रेक करते हुए सुबह सुबह एक नया हाई बनाया मंगलवार के दिन, मतलब कल के दिन, जो कि पहुंचा आपको 2064 डॉलर के आसपास में इसको टच किया। जबकि यहाँ पे लिखा है कि रसिया यूक्रेन के बीच में जो जंग है वो अभी भी लगातार बनी हुई है। साथ ही साथ जो ग्लोबल कमोडिटीज़ की डिमांड है, जैसे कि आपको यहाँ पे फ्यूल्ड करके दिखाया जा रहा है कि हैज़ फ्यूल्ड डिमांड, मतलब कि जो ग्लोबल कमोडिटीज़ की डिमांड है वो बढ़ते जा रही है। उसके बीच यहाँ पे गोल्ड की प्राइस जो है फिर से अपना पुराना जो हाई था उसको बहुत ही जल्द इस मंगलवार को सुबह तोड़ते हुए देखने को मिला। तो चलो फ्रेंड्स, लगभग लगभग जितनी भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है मैंने सबको कवर कर दी है। अब अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल पर नहीं हो तो सपोर्ट करो सब्सक्राइब करके। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।